हेलो दियर शुदेंट्स कैसा है आप सभी I think you are all very best आज हम लोग इस वीडियो में पढ़ेंगी वैद्द दुदुदुफ की निरक्षिय स्थिती में brought sight on stage पे या फिर अनुप्रस्थ स्थिती में वैद्द छेतर की तीवरता intensity of electric field उससे पहले मैं आप से एक चीज कहना चाहूंगा आप हमसे connect रहने के लिए telegram डाउनलोड करें और telegram पर ही आप हमें search कर लें the defined दुद्रा के नाम से या फिर आप चाहें तो मेरे number से भी मुझे search कर सकते हैं आएं चलिए वैद्द दुदुदुदुफ की निरक्षिय स्थिती में वैद्दुद छेत्र की तीवरता के लिए वेंजक निकालते हैं वेटा तो वेटा देखते हैं निरक्षिय स्थिती very easy है बहुत आराम से आप देख लेंगे यहाँ देखें यह मान के चलें कि यह आपका यह आपका डाइपोल है जो की minus q और plus q से मिलकर बना हुआ है वेटा और इनके बीच की जो टोटल डिस्टेंस है उसको मान लेते हैं टू यल है ठीक है ना और मान लेते हैं इनका midpoint जो है वो ओ है जहां से यह इतनी distance यल हो गई तो यह भी इतनी distance यल हो गई एक ऐसे medium में रखा जिसका परवाजुतांग के है मैं इसके निरक्षिय स्थिती में यानि अभिलंबावत चाहे उपर ले लिजेगा चाहे नीचे मैंने उपर ले लिया है मैं मान लेता हूं कि यह distance जो है हमारी यह बिटा r है distance और इसी निरक्षिय स्थिती में आई डिस्टेंस पर इस point पर वैदुच्छेत्र की तीवरता निकालनी है हम क्या करते हैं बहुत इसली जो आर्ख हमारा है वही हवीशा करते रहेंगे यही निकालना है आपको इसको माल लेते है point P तो P point पर सबसे पहले आप यहाँ धन पर इक प्रतिकरशित करेगा तो यह direction बनेगा बेटा अब देखें minus plus को आकरशित करेगा तो यह direction बनेगा बेटा आकरशन का यह प्रतिकरशन वाला यह और आकरशन वाला यह यह तीवरता जो आप देख पार है यह B के कारण किस पर है बेटा P पर है इसको आप लिख सकते हैं E B के कारण किस पर वेटा P पर है ये ठीक है ना B के कारण P पर है ये ती वरता आपकी A के कारण किस पर वेटा P पर है इसको आप लिख सकते हैं P पर किसके कारण A के कारण आप देख लें एक इधर डारेक्शन में एक इधर डारेक्शन में तो P पर जो नेट ती वरता होगी ये कह से जाएगी ये मुझे भी नहीं पता कहां से जाएगी इसकी चर्चा की जाएगी पहले हम E, P, B निकाल लें और E क्या निकाल लें पी ये लेकिन आपको इनकी जो नेट तीवरता है अगर वो चाहिए तो वो तीवरता मैं आपको बताऊं इनके इसी बीचों कहां जाएगी ब तो सबसे पहले ज़रूरी है अगर आप देखें इस पॉइंट पर दो तीवरता है एक उपर वाली एक नीचे वाली एक प्लस की की करण और एक माइनस की करण तो पहले आप दोनों तीवरताओं को निकाल लें आईए निकाल लेते हैं ठीक है निकालेंगे उससे पहले वही होगा क्या अंडरूट आर स्क्वाइर स्क्वाइर प्लस क्या विटा ऐल स्क्वाइर यह भी तिवरता उतना ही होगा अब आपको मैं दिख्वा देता हूँ इसको भी तपीर ऊष्षे लिख दो देखने में नहीं अच्छा लग रहा है दोनों चुकी R² प्लस L² आप आईए, यहाँ पर तीवर्ता निकालते हैं ठीक है ना, तो बहुत इजी है इसको भटा दे, तो P पॉइंट पर तीवर्ता, सबसे पहले A की कारण, फिर किस की कारण, B की कारण आईए E, P, E 1 अपान 4 पाई Epsilon 0 K, ठीक है ना क्या चीज़, A पर चार्ज देख लें कितना है, माइनस Q लेकिन लिखूंगा सिर्फ Q, और यहाँ से, यहाँ तक की यह डिस्टेंस है वो है, रूट R² प्लस L रूट R² प्लस L और हम दूरी का क्या करते हैं, होल स्क्वाइर करते हैं आईए, इसको जड़ा साब सुत्रा कर दें EPA, 1 अपान 4 पाई, अपसाइलन 0 K Q बाई, R² प्लस L², आप देख लें इसको equation number first माल लें आप एक काम करते हैं, P पर B के कारण निकालते हैं, 1 अपान 4 पाई अपसाइलन 0 K, Q बाई R², प्लस L स्कोइर, एक बाई फिर से देख लें B से लेकर B तक के बीच का डिस्टेंस B से P का डिस्टेंस, उतना ही है उसका स्कोइर करते हैं, यहां से जो आपको E, P, B मिल जाएगा 1 अपान 4 पाई, अपसाइलन 0 K, Q बाई, अंडर रूट 1 और 2 को देखें, from first and second अगर आप 1 और 2 को देखेंगे 1 और 2 को, क्या 1 अपान 4 पाई, अपसाइलन 0 के 1 अपान 4 पाई, अपसाइलन 0 के यह हिस्सा बिल्कुल दोनों का सेम है Q अपान R², प्लस L² Q अपान R², प्लस L² ये भी हिस्सा दोनों का बिल्कुल क्या है बेटा, सेम है, तो कह सकते हैं, क्या कि E, P, B, बराबर E, P, A, यानि दोनों तीवरताओं बिल्कुल बराबर हैं, यानि हम इनको E मान लेंगे, और इनकी वैलू 1 अपान 4 पाई, अपसाले 0, K, Q, Y, R², प्लस L², दोनों तीवरताओ की वैलू सेम है, हम आपको देखा दिये इस शीच को, यानि इनका जो परिणामी है, बेटा, वो बिल्कुल कहा जाएगा, बीचो 20 से, जैसा कि हम आपसे पहले भी कह चुके थे, कि जो नेट होगा बेटा, वो बीचो 20 से तभी जाएगा, कब जाएगा, कब जाएगा, जब ये और ये, दोनों की वुर्ताएं समान हों, अगर मैं कहूं, ध्यान दीजिया, ये भुजा अंडरूड आर स्कॉयर प्रस L स्कॉयर, ये भी भुजा अंडरूड आर स्कॉयर प्रस क्या बेटा, L स्कॉयर, तो बराबर भुजाओं के, सामने के कोण भी क्या होते हैं, बरा क्या निकालनी है, इनेट निकालनी है, तो इनेट निकालने का फार्मूला पहले आपको बता देता हूँ, ये देख लें, अगर दो वेक्टर आपको दिये हूँ, A vector, B vector, इनके बीच का कौन थीटा हो, इनके परिमार जो हैं, अगर क्या हो, A और B हो, इनके परिमार अगर A और क्या हो, B हो, तो इनका जो परिणामी होगा, resultant, resultant का formula होता है, R is equal to under root A square plus B square plus 2 A, B और इनके बीच का कोन की कोजिया, cause क्या, ठीटा, इसी formula से हम लोग, यहाँ पर E क्या निकालेंगे, net निकालेंगे, जो बहुत ही easy होगा हमारे लिए, आईए देखते हैं, आईए देखते हैं बेटा, कहते हैं, E net is equal to, क्या, under root, ठीक है न, तो क्या, पहले का square, पहले का square, मतलब EPB का square, तो लिख दो, EPB का square, दूसरे का square, यानि, E कौन, PA का square, फिर, प्लस 2, फिर क्या, पहला, इन्टू दूसरा, तो पहला EPB है, और दूसरा, E क्या है, PA है, और गुडे कास, क्या, दोनों के बीच का कोण, अगर आप देख लें, इन दोनों के बीच का कोण, टू ठीटा है, तू ठीटा है, आप जड़ा सा आगे बढ़ते हैं, E, net प E है, EPA भी E है, कास 2 ठीटा है, उसके बाद देख लें, E, net बराबर बेटा, अंडर रूट, E, square, 2, E, square, प्लस 2, E, square, ये भी है, कास 2 ठीटा की जो है, value होती है, 2, कास 2, ठीटा, माइनस 1, यह फार्मूला है बेटा, कास 2, ठीटा का, यहां देख लें, E, net आएगा बेटा, अंडर रूट, 2, E, square, प्लस, 2, 2, जा कितना होता है, 4 होता है, E, square, कास 2, ठीटा, कास 2, ठीटा, माइनस 2, E, square, यह हो गया, यह और यह क्या हो जाएगा, बेटा, कट जाएगा, आगे देखें, देखें बेटा, तो यहां से जो निकल कर आएगा, E, net बराबर, E, net बराबर जो निकल के आएगा, 4 का अंडर रूट कितना होता है, 2 होता है, E, square का अंडर रूट, E हो जाएगा, कास 2, theta का अंडर रूट, कास क्या हो जाएगा, theta हो जाएगा, हमारे लिए, जो एक बड़ी मुसीबत खड़ी हुई, इसको आप equation number 4 माल लें, आप यह मत कहेगा, मुझे 4 लिखना नहीं आता, आप देख लें, हमारे लिए बड़ी मुसीबत क्या है, कास theta है, कोई बड़ी मुसीबत नहीं है, हम जानते है, कास theta बराबर, आधार बटे कर्ण होता है, theta से सटी भुजा आधार है, और आधार की value हम देख पा रहा है, L है, उसके बाद बटे कर्ण, कर्ण की value ये देख पा रहा है, कर्ण यहीं, under root R square plus L square, हम देख लिए, आपको मिलाकर L बराबर, R square plus L square, under root को हम घाते एक बटे दो भी लिख सकते हैं, अज हम से गिर पड़िए, समी करण नंबर किसमें बेटा, तीन में गिर पड़िए, बहुत easy है, E net बराबर 2, E की value देख लें, कितना, 1 upon 4 pi epsilon 0, के Q बटे R square plus L square, क्या, 1 upon 4 pi epsilon 0, के Q upon R square plus L square का क्या बेटा, कोई घात नहीं है, क्या घात है यहाँ पर, multi, यहाँ देख लें, cost theta, cost theta की value, L बटे R square plus L square की घाते, एक बटे, कितना बेटा, दो, ये इतना हो गया, आगे देखिए, अब ये देखिए विड़ा, अब क्या कहते हैं, E net, बराबर, क्या चीज बचा, 1 upon 4 pi epsilon 0, के, बहुत आसान हो गया, फिर यहाँ देखिए, Q into, देख लें, 2 को अंदर ले जाऊंगा, 2L, बटे, यहाँ देखो, R square plus L square, गुणे में घातें क्या होती हैं, जुड़ती हैं, तो 1 plus 1 बटा कितना, 2, इसका, इसका मल्टी हो रहा था, मैंने घातों को जोड़ दिया, उठा के, यहाँ देखें, E net equals, 1 upon 4 pi epsilon 0 के, दुनिया जानती है, Q into 2L बराबर, P होता है, यहाँ देख लें, R square plus L square की पावर, 3 बटे, 2, 2, 1, 2, 1, 3, 2, सब को पता है, L square, इसके comparison में R square के कितना है, 0, मैं आपको बता चुका हूँ, E net बराबर, आप क्या लिखते हैं, 1 upon 4 pi epsilon 0 के, P upon R square plus L square को खतम कर दिया, हमने 3 बटे, 2, 2, 2, कट जाएगा, E net बराबर, 1 upon 4 pi epsilon 0 के, P upon R की पावर, 3 हो जाएगा, चुकि यहाँ square square कटा था, R बचा था, R की पावर, 3 हो गया, सब को पता है, E 1 सदिस रासी है, तो PB 1 सदिस रासी है, इसकी दिशा आप देख लें, इसकी अच्छ के समांतर, प्लस से किसकी ओर, माइनस की ओर, तो लिख दीजिए, दुईधुरुप की अच्छ के, आनूदिस, माइनस Q, I'm sorry, प्लस Q से, किसकी ओर बिटा, माइनस Q की ओर, याद रखेगा, प्लस Q से, माइनस Q की ओर, क्या हो गया, निरक्षिये स्थिती में, मातरक आपको पता है, निउटन पर क्या होता है, कुलाम होता है, ये आपकी वैद्दुच्छेतर की क्या आ गई, तीवर्ता आ गई, यानि यहां से हमने एक बात बड़ी नोटिस की, जो एक बात बड़ी नोटिस की, वो ये है, कि स पाती है, मतलब वन अपान आर स्कॉयर के अनुक्रवन पाती है, आर स्कॉयर के वित्क्रवन पाती, ये बेटा हमको दोईधुरुप के निरक्षिय स्थिति में वैदुच्छेत्र की तीवर्ता मिल गई, एक छोटा सा कमेंट आप यहाँ पर हमसे जरूर ले लें, वो ये अगर ये दोईधुरुप है, और ये इसकी निरक्षि स्थिति में आर दूरी है, और ये अच्छि स्थिति पर भी कितनी ही दूरी है, आर दूरी है, तो ये अच्छिय में, वन अपान फोर पाई एपसाइलन जीरो के टू पी बाई आर क्यूब, और निरक्ष में, निरक्ष में, वन अपान फोर पाई एपसाइलन जीरो के पी बाई आर क्यूब, यानि क्या देखकर लगता है, क्या देखकर लगता है, कि जो अच्छ है, अच्छिय स्थिति में जो तीवर्ता है वो निरक्षिय की तीवर्ता की कई गुनी है ये देखिए दो गुनी है यानि दो गुनी है निरक्षिय की तीवर्ता की है लेकिन एक सर्त है कब जितनी दूरी पर निरक्षिय स्थिती हो उतनी जितनी दूरी पर अच्छिय स्थिती भी हो तब यानि कि वैद्द हो तो ये भी दो ही मीटर हो तब ऐसा हो पाएगा अब मिलते हैं हम लोग बेटा वैद्दुद दुद्रुप के किसी भी स्थिती में वैद्दुद छेतर की क्या निकालते हैं तीवरता निकालते हैं बहुत इजी है वो भी लेट्स सी